राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कृष्ण जन्माष्टमी पर करने वाले कुछ दिव्य और चमत्कारी उपाय बताएंगे। इन उपायों को करने से हर मनोकामना पूरी होती है। घर में अन्न धन सुख समृद्धि की कमी नहीं होती। दाम्पत्य जीवन भी मधुर बनता है। घर में सुखमय वातावरण रहता है। घर परिवार धन धान्य से भर जाता है। सभी दुखों और कष्टों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। इस बार कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि 24 अगस्त की सुबह आठ बजकर तीस मिनट तक है, यानी कि 24 अगस्त को उदया तिथि के हिसाब से अष्टमी तिथि है और रोहिणी नक्षत्र भी है। इसलिए 24 अगस्त को ही कृष्ण जन्माष्टमी मनाना सर्वोत्तम होगा। 5246 वर्ष बाद इस बार जन्माष्टमी पर द्वापर युग की जन्माष्टमी जैसे शुभ संयोग बन रहे हैं। जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए जो पूजा और उपाय किए जाते हैं वह बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करते हैं। जन्माष्टमी पर अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए भगवान श्री कृष्ण को माखन मिश्री तथा तुलसी पत्र का भोग जरूर लगाएं। दाम्पत्य जीवन में कलह कलेश को खत्म करने के लिए, दाम्पत्य जीवन सुखमय बनाने के लिए, परिवार के सुख के लिए कृष्ण जन्माष्टमी के दिन पति पत्नी दोनों सुबह के समय जल्दी उठें, स्नान करके हल्के पीले स्वच्छ वस्त्र धारण करें। भगवान श्री कृष्ण की फोटो या फिर प्रतिमा को लकड़ी के पट्टे पर पीला रेशमी वस्त्र बिछाकर उस पर स्थापित करें। भगवान कृष्ण को पीले फूलों की माला तथा पीले फल, तुलसी पत्र, पीली मिठाई अर्पित करके उनके सामने जल का एक लोटा भरकर रखें। शुद्ध गाय के घी का चौमुखा दिया उनके सामने जलाएं तथा पीले आसन पर बैठ जाएं। फिर सबसे पहले भगवान गणपति का ध्यान करें तथा अपने गुरु को प्रणाम करके मधुराष्टकम का 5 बार पाठ करें। पाठ पूरा होने के बाद पीली मिठाई, फल, तुलसी पत्र भगवान को अर्पण करें। दोनों एक दूसरे को मिठाई खिलाएं तथा लोटे का जल पिएं। अगर आपके घर में धन की कमी है, नौकरी नहीं लग रही या फिर व्यापार ठीक नहीं चल रहा या घर में किसी भी तरह की कोई समस्या है घर में सब कुछ होते हुए भी खुशहाली नहीं है। परिवार में तनाव रहता है और लड़ाई झगड़े होते हैं। तो जन्माष्टमी के दिन घर के पूर्व दिशा में एक लकड़ी की चौकी पर पीला कपड़ा बिछाएं। भगवान श्री कृष्ण के विग्रह को एक पात्र में रखें और उनके सामने धूप दीप अवश्य जलाएं। अब भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करें कि वह आपके घर में पधारें और उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत यानी कि दूध, दही, घी, शहद और जल से स्नान कराने के बाद अब भगवान जी को हल्के पीले या गुलाबी रंग के वस्त्र पहनाकर श्रृंगार करें। केसर में गुलाब जल मिलाकर उन्हें तिलक करें तथा माखन मिश्री का भोग लगाएं। परिवार के सभी सदस्य अपने दाएं हाथ यानी कि राइट हैंड में तुलसी पत्र लेकर भगवान जी को भोग लगाएं और अपने घर में अन्न धन की प्रार्थना करें और घर में सुख समृद्धि और अपनी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें। फिर से भगवान श्री कृष्ण को धूप दीप दिखाएं और किसी आसन पर बैठाकर कृष्ण कृष्ण मंत्र का 108 बार जाप करें और कोई भजन या मंगल गीत अवश्य गाएं या भगवान कुंज बिहारी जी की आरती गाएं। अब हम आपको बताते हैं जन्माष्टमी का एक दिव्य और महा उपाय। इस उपाय को करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। फिर चाहे मनोकामना विवाह संबंधी हो, नौकरी संबंधी या व्यवसाय संबंधी या धन संबंधी, या फिर आपको कोई रोग हो या आपको कोई भी कष्ट या दुख हो, इन सब से मुक्ति पाने के लिए करें ये उपाय। कृष्ण जन्माष्टमी पर सारा दिन व्रत रख के शुद्ध वस्त्र धारण करें और भगवान श्री कृष्ण का कोई भजन कीर्तन अवश्य करें। भजन कीर्तन नहीं कर सकते तो बस मन ही मन राधे राधे या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहें। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन शाम के समय तुलसी जी के पौधे के नीचे गाय के घी का दीपक जलाएं और 11 बार ओम नमो नारायणा मंत्र का जाप करें। शाम होने से पहले ही 108 तुलसी जी के पत्तों की पीले धागे में माला बनाएं। अब जन्माष्टमी की रात बारह बजकर एक मिनट के बाद अब भगवान श्री कृष्ण जी को पंचामृत से स्नान कराएं, उनका श्रृंगार करें और फिर उन्हें झूले पर बिठाकर झूला झुलाएं। भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं। फिर पीले रंग के आसन पर बैठकर भगवान जी को तुलसी जी के पत्तों की माला पहनाएं।
अब भगवान जी को माखन मिश्री फल मिष्ठान का भोग लगाएं। इसके बाद शुद्ध तुलसी जी की माला या किसी भी माला पर जिस पर आप मंत्रों का जाप करते हैं, उस माला पर आप भगवान श्री कृष्ण जी के इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम क्लीं कृष्णाय नमः। इस मंत्र की मा, पांच माला का जाप करें। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण जी को प्रणाम करें, अपनी मनोकामना पूरी करने की प्रार्थना करें और बड़े बुजुर्गों के चरण स्पर्श करके आशीर्वाद लें। इस उपाय को करने से भगवान श्री कृष्ण जी की कृपा से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.